NAMASKAR, VS KITCHEN में आपका स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। तो चलिए आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ टिंडे की रेसिपी। आज हम बनाएंगे bharwan tinda और बहुत ही मसालेदार, टेस्टी, बहुत ही सिंपल तरीके से, बिना किसी झंझट के, बहुत ही आसानी से बनने वाला है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। देखिए, इसके लिए मैंने यहाँ पे टिंडे ले लिए, इनको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और अब हम इनको ऊपर से छिलका उतार लेंगे। आप जब भी ये टिंडा जो भी सब्जी बनाएं उनको पहले अच्छे से वॉश करें। तो लीजिए, इस तरह से हमने ये सारे टिंडे छील लिए हैं और अब हम इनको बीच में से इस तरह इनके अंदर का, क्योंकि हमने ये bharwan tinda बनाना है तो इसको अंदर से जो इसका वो पल्प है वो निकाल लेंगे। देखिए, इसका ये गुद्दा है जो, ये इसके अंदर से निकालेंगे क्योंकि तभी हम इसमें स्टफिंग भर पाएंगे। तो देखिए, इस तरह से आप किसी चम्मच से भी निकाल सकते हैं। कई लोग इसको इस तरह से कट लगा के भी भरते हैं, पर अगर आप इस तरह से खाली करके भरेंगे तो इसमें बहुत ही बढ़िया सी स्टफिंग आ जाएगी और खाने में भी उतना ही टेस्टी बनेगा। इसी तरह से मैं ये सारे टिंडे खाली कर लूँगी अंदर से, और जैसे आपको अच्छा लगे आप वैसे कर सकते हैं। तो चलिए, इस तरह से एक एक करके मैंने ये सारे टिंडे रेडी कर लिए हैं। अब हम करते हैं आगे इसकी स्टफिंग की तैयारी। यहाँ पे मैं ले रही हूँ सरसों का तेल, आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तेल को आप अच्छ-, पहले अच्छे से गरम कर लें। यहाँ पे मैंने सारी कढ़ाई में तेल फैला लिया है। तेल हमारा गर्म हो गया, इसमें मैं डाल रही हूँ एक तेज़ पत्ता, क्योंकि मैंने इसको तोड़ लिया है। तो एक चम्मच डाल रही हूँ मैं जीरा। हल्के ब्राउन हो गए हैं तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ छः प्याज, इनको मैंने बारीक बारीक काट लिया है क्योंकि हम इसकी स्टफिंग बनाएंगे मसाला, तो बारीक प्याज ही काटे हैं मैंने। आप चाहे तो यहाँ इसकी प्यूरी बना सकते हैं, पेस्ट भी बना सकते हैं। तो मसाले हमारे सॉफ्ट हो गए हैं, प्याज हमारा सॉफ्ट हो गया। तो इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच सौंफ, मैंने दरदरी सी क्रश कर ली है, और वन फोर टी स्पून डाला है मैंने हल्दी पाउडर और दो टीस्पून डाला है मैंने धनिया पाउडर। इनको आप अच्छे से इस तरह मिक्स करते हुए भून लें प्याज के साथ। और ये डाल लिया है मैंने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि यहाँ पे मैंने हरी मिर्च नहीं ली है। अगर आप लहसुन अदरक भी डालना चाहते हो तो यहाँ पे प्याज के साथ डाल के भून लें। तो हमारा मसाला प्याज रेडी हो गया। इसमें मैंने डाल दिए हैं चार टमाटर लिए मैंने इनको, देखिए इस तरह से प्यूरी बना ली है और इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर हमारा प्याज के साथ अच्छे से मिक्स हो गया। ऊपर से मैं डाल दूंगी नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा और इसको हम मिक्स कर लेंगे।
और सौंफ आप इसमें ज़रूर डाली, डालिएगा, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और खाना डाइजेस्ट करने में भी हेल्प करता है। तो लीजिए अब हम इसको तीन से चार मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। तो देखिए यहाँ पे दो मिनट हो गए हैं। अभी हम देख रहे हैं इसमें थोड़ा सा पानी बाकी है जो टमाटर में छोड़ रखा है, इसको अच्छे से खुश्क हो जाएगा जब। देखिए अभी जो टमाटर का पानी वो खुश्क हो गया, जो मैंने इसके टिंडे के बीच का वो जो गुदा निकाला था वो भी हम इसी में डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप ये डालना चाहे तो डाल सकते हैं, वरना स्किप कर दें। तो यहाँ पे एक चम्मच डाल दिया मैंने गरम मसाला, इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक मिनट के लिए छोड़ा था गरम मसाला डाल के। तो देखिए मसाले ने जो है तेल छोड़ दिया है, तो अब हम इसमें डाल देंगे। मैंने वहाँ पे एक चम्मच, आधी चम्मच अमचूर पाउडर भी डाला था, वो सीनी इसमें से स्किप हो गया है। तो लीजिए मैंने स्टफिंग को उतार लिया है और ये ठंडी हो गई। तो इस तरह से हम चम्मच के साथ इसको टिंडे में भर देंगे अच्छे से। स्टफिंग को आप ठंडी कर ले पहले, फिर धीरे धीरे आप सारी ये इन टिंडों में भर दें। और एक बार इस तरह, इस तरीके से बना के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी चटपटा टिंडा हमारा बन के रेडी होगा। और जो लोग नहीं भी खाते वो भी खाएंगे, क्योंकि ये बनता ही इतना टेस्टी है। तो लीजिए इस तरह से मैं ये सारे टिंडे भर लूँगी। तो टिंडे भर के मेरी ये स्टफिंग है जो वो बच गई है। तो मैंने सेम वही कढ़ाई ले ली है और इसमें मैंने डाल दिया है दो बड़े चम्मच तेल। तेल हमारा गर्म हो गया है और हमने इस, इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है। मैं इसमें जो टिंडे हैं हमारे वो इस तरीके से रख दूँगी और इन्हें ढक के चार पाँच मिनट के लिए छोड़ेंगे हम। गैस की फ्लेम यहाँ पे स्लो है, लो मीडियम फ्लेम पे पकाना है आपने, तभी अच्छी तरह से फ्राई हो पाएंगे, क्योंकि हम इन्हें shallow fry कर रहे हैं, डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं। तो देखिए जैसे जैसे ये टिंडे नीचे से सिक रहे हैं हम इनकी साइड चेंज कर देंगे। बस आप बीच बीच में एक बार ढक्कन उठा के ये चेक करते रहें और इनकी साइड चेंज करते जाएं। तो देखिए मैं इनको बीच बीच में पलटती रही और जो ये टिंडे हैं हमारे लगभग लगभग अच्छे से ये सिक गए हैं। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी जो स्टफिंग हमारी बची थी वो, इसके साथ हम इसे अच्छे से लपेट देंगे। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और प्लीज़ साथ में दिए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपके पास मेरी रोज़ आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचे और आप उसे देख पाएँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो हरी मिर्च ली हैं, मैंने यही यहाँ पे आके ऐड की हैं, पहले नहीं की क्योंकि नहीं तो काली हो जाती है ये। तो यहाँ पे अच्छे से फ्राई हो जाएंगी और सारा मसाले का टेस्ट भी आ जाएगा। तो देखिए तीन, दो से तीन मिनट के लिए मैंने और छोड़ दिया था।
तो दो तीन मिनट में देखिए हमारा टिंडा जो है बिल्कुल मसाले का टेस्ट आ गया, बिल्कुल अच्छा सा बढ़िया हमारा मसालेदार भरमा टिंडा रेडी हो गया। ऊपर से मैंने हरा धनिया डाल दिया है और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए इस तरह से। और मैं अब कर दूंगी गैस की फ्लेम बंद, क्योंकि टिंडा हमारा बिल्कुल रेडी है। तो अब हम इसे करेंगे प्लेट आउट। देखिए मैंने टिंडे को प्लेट में सर्व कर दिया है। आप इसे चपाती के साथ दोपहर में, शाम को किसी भी टाइम खाएं। और हमने इन्हें shallow fry बनाया है। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो कल फिर मिलेंगे किसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।